आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी नान खटाई के बहुत ही टेस्टी बिस्किट। खास बात तो ये है कि ये बिस्किट हम बनाएँगे तवे पर। इन्हें बनाना बहुत ही आसान होता है और बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं। तो वीडियो को पूरा देखें और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपको ये Naan Khatai बहुत पसंद आएगी, बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनते हैं। तो चलिए आज की ये तवे पे बनने वाली Naan Khatai बिस्किट की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बोल ले लेंगे और इसके ऊपर एक सीव रख देंगे। इसमें डाल देते हैं एक cup maida. तो सारी चीज़ों को हम छान के इस्तेमाल करेंगे। आधा cup डाल देते हैं besan. इसी के अंदर आप सारी चीज़ों को ऐड कर दें और फिर इसमें डाल देते हैं सूजी। तो दो बड़े चम्मच हम इसमें सूजी डाल देंगे। सूजी हमें बारीक वाली लेनी है। अब इन सब चीज़ों को छान देते हैं अच्छे से। अगर आप ये बिस्किट हेल्दी खाना चाहते हैं तो आप इसमें आटा का इस्तेमाल कर सकते हैं maida की जगह पे। तो सारी चीज़ों को इस तरह से हम मिक्स करते हुए छान लेते हैं। छानना बहुत ज़रूरी है और सारी चीज़ें मेज़रमेंट के हिसाब से ही लें। तो यहाँ पे हमने सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से छान लिया है। ये देखिए, ये गुठली जो है उसे हटा दें। वापस से छलनी को रख के हम इसमें पिसी हुई चीनी को छान लेंगे। तो हमने यहाँ पे इस्तेमाल की है एक cup पिसी हुई चीनी। इतने मेज़रमेंट के लिए आप एक cup पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल करें। सारी चीज़ों का मेज़रमेंट बहुत ज़्यादा ध्यान से रखें। तो हमने चीनी को भी अच्छे से छान लिया है इसमें, आप देख सकते हैं चीनी में भी बहुत ज़्यादा क्रिस्टल्स होते हैं, तो इसलिए हम चीनी को भी अच्छे से छान लेंगे। चीनी को हमने घर में ही पीसा है, आप चीनी को घर में ही पीस लें। इसमें डाल देते हैं अभी एक बड़ा चम्मच जितना Baking powder और साथ में डाल देते हैं वन फोर्थ टी स्पून यानी बहुत ज़रा सा सा नमक। इलायची पाउडर डाल देंगे, अगर आप चाहते हैं इलायची का फ्लेवर आए तो आप इसमें इलायची पाउडर डाल सकते हैं थोड़ा सा। अब इन सब चीज़ों को हम आपस में मिक्स कर देंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद हम इसमें घी डालना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है वन थर्ड cup जितना घी। घी को मेल्ट कर लें, जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद ही ऐड करें। तो इतना घी एनफ होता है तो इसको हम इस तरह से बाइंड कर लेंगे अच्छे से, यानी मिक्स कर लेंगे। आपको बहुत ज़्यादा हार्ड हाथों से नहीं मिक्स करना है, हल्के हल्के हाथों से मिक्स करें इस तरह से रब करते हुए, और इनको अच्छे से बाइंड कर लेना है। अगर आपको घी की ज़रूरत और पड़ती है तो आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये जो डो है अच्छे से तैयार हो गया है, बिल्कुल स्मूथ हो गया है। बिस्किट को बेक करने के लिए हम तवा को तैयार कर लेते हैं पार्चमेंट पेपर लगा के। मैंने यहाँ पे लिया है Audi eco bake parchment paper, जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। प्लस इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं कि ये नॉन स्टिकी है, रीयूजेबल है, हेल्दी है, इको फ्रेंडली है, कन्वीनियंट भी है। तो ये काफ़ी अच्छा इको बेक पेपर है और इसे ईजिली हम कट भी कर सकते हैं। अब इस पे हम डाल देते हैं ये इको बेक वाला पेपर जिसे हमने कट किया है। इसे गोल साइज़ का कट कर ले, तवे के साइज़ का, और बिस्किट बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्किट बनाने के लिए आप एक थोड़ा सा डो ले लें। बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के बिस्किट नहीं बनाएं, मीडियम साइज़ के बिस्किट रखेंगे हम। और इसे पहले हाथों में स्मूथ कर लेंगे और फिर हाथों में इस तरह से घुमा के दोनों हाथों की मदद से इसे हल्का सा गोल सा शेप दे देंगे। तो मैंने थोड़ा मोटा सा शेप रखा है ताकि ये दिखने में एकदम Naan Khatai बिस्किट लगे। आप अपनी पसंद का शेप दे सकते हैं, आप चाहें तो कुकी कटर का इस्तेमाल करें।
तो पहले मैंने इसे अच्छे से स्मूथ कर लिया है अपनी हथेलियों की मदद से और फिर इसके दोनों हाथों से अपने इस तरह से इसको राउंड शेप का दे देंगे। अगर इसमें थोड़े बहुत क्रैक्स आ रहे हैं तो वो रहने दें क्योंकि वो दिखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। Naan Khatai बिस्किट में वैसे भी क्रैक्स दिखने में अच्छे लगते हैं। तो इसी तरह से हम सारे जो बिस्किट हैं वो बना के रेडी कर लेते हैं। तो बिस्किट हमारे यहाँ पे रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हैं बिस्किट बनाना कितना आसान है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है। बस हल्का सा इसको स्मूथ करना है, हाथों में रोल करना है और इसका शेप अच्छे से आ जाता है। बिस्किट बनाने के बाद हम अपनी थंब की मदद से इस पर होल कर देते हैं ताकि जो बिस्किट में हम ड्राई फ्रूट है वो सजा सके। आप चाहें तो ये प्रोसेस करें, नहीं तो बिस्किट को आप ऐसे ही बेक कर लें बिना ड्राई फ्रूट सजाए। मैं यहाँ पे पिस्ता का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बारीक चॉप एकदम पिस्ता लिया है जो इसमें चार चाँद लगा देता है। बिस्किट दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं, आप देख सकते हैं बिस्किट का एकदम लुक ही चेंज हो गया है। अब बिस्किट को बेक करना स्टार्ट करते हैं। बिस्किट के बीच में गैप ज़रूर रखें, इस बात का ध्यान रखें। तो इसे हम डायरेक्ट एक तवे पे नहीं बेक करेंगे, हम डबल तवा का इस्तेमाल करेंगे। तो पहले आप एक नीचे एक और तवा रखें, उसके ऊपर अपना ये बेक वाला तवा रखें, फिर इसका ढक्कन अच्छे से बंद करेंगे, जिससे भी आप इसे कवर कर रहे हैं मेक श्योर करें कि वो अच्छे से कवर हो। फिर इसे हम 20 से 25 मिनट के लिए बेक हो जाने देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। आप चाहें तो तब पुराने तवे को, यानी जो नीचे तवा रखा है उसको आप पहले अच्छे से गर्म कर लें, फिर इसके ऊपर अपना ये जो बेक तवा है वो रखें। तो कम से कम 25 मिनट हो चुके हैं, अभी हम इसे चेक कर लेते हैं। बिस्किट हमारे अच्छे से बेक हो गए हैं। हमने इसे तवा पे बेक किया है जिसकी वजह से थोड़े से फ्लैट हो जाते हैं, लेकिन अगर आप इसे मोल्ड में बेक करेंगे या अवन में बेक करेंगे तो ये बहुत अच्छे से बेक होंगे। तो यहाँ पे हमारे जो तवा वाले बिस्किट हैं वो भी अच्छे से तैयार हो गए हैं। बीच वाला बिस्किट थोड़ा ज़्यादा बेक हो गया है क्योंकि उस पर हीट ज़्यादा लगी है और बिस्किट हमारे बिल्कुल तैयार हैं। आप इसे ठंडा होने के बाद ही खाएँ, फिर ये क्रंची लगते हैं। इसका टेक्सचर हम अंदर से भी देख लेते हैं कैसा है। ये देखिए कितनी अच्छी जाली आई है। आई होप आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी।